हेलो दोस्तों स्वारत आपका आज के एक न्यूव वीडियो के साथ उम्मीद कता हों आप सब अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नए कंसेप्ट के बारे में यानि कि जिसे हम जनरली हनी ट्रैपिंग किसते हैं लेकिन हनी ट्रैप को ब्लैक मेल करके पैसा कम मांगने या कोई गलत काम करवाने की बात सुनते रहते हैं तो यह किसे आजकल दोस्तों तेजी से बढ़ते जा रहे हैं कि जैसे टेक्नलोजी और समाद में सोशल साइट का यूज भढ़ रहा है उसी तरीके से इस तरीके जो किसे हमें दिन पर द निध्य प इंपॉर्टेंग के बारे मैं पहुंच सके तो सबसे वहले हम जानते हैं कि क्या है हनी ट्रैपिंग तो विल्क savez में कोई भी महला कोई वोंकि सरकारी यजिए किसी उच पोस्ट पर जो वरक करते हैं या फिर किसी पैसे वाले व्यक्ति से दोस्ति या उनसे कांट जस्दीकिया बनाने के कोशिश करते हैं और फिसको बढ़ा कर किसी पूर्ष की कोई प्राइवेट वीडियो या फिर फोटो को लेकर उसे ब्लैक मेल करके कोई भी इन्फोर्मिशन जो की काफी प्राइवेट हो या फिर पैसो के प्रॉफिट पैसो से लाब कमाने के उदेश् करती हैं और ऐसा ना करने पर किसी भी महिला के द्वारा ऐसी प्राइवेट वीडियो को फोटो में यह प्राइवेट वीडियो या फिर फोटो को पब्लिक रूप से यानिकि सारुजनिक करने या फिर किसी शोशल मीडिया प्लेट फॉर्म पर अपलोड करने की धंकी देती है तो आज के जरी टाइम में हगर हम बात करें कि हनी ट्रैपिंग के जरिये जो सेना के आफसरों को लेकर उनको फसा कर उनके खूफिया जानकारी उनसे पैसे लेने जैसी बातें सामने आई थी जिसके चलते जो इंडिया गौर्बेंट ने इंडियन आर्मी के जो जवानों को शोशल मीडिया साइट्स जैसे कि फेस्बुक, इंस्टाग्राम या फिर कोई भी डेटिंग वेबसाइट को अपने मोबाइल से हटाने का रिक्वेस्ट किया गया था। एभी डिसेंटली राजस्तान पुलिस ने इंडियन आर्मी के एक जवान को ग्रिफतार किया कि जिसको पाकिस्तान की महिलाओं ने हनी ट्रैप में फसाया था। और ये जवान उन महिलाओं के कहने पर इंडिया की खूफिया जानकारी पाकिस्तान को भेजता था। तो दोस्तों इसी पेशे बात करने की क्या मेंड कारण हो सकते हैं कि घुनीर ट्रैपिंग के पीछे तो जैसे कि जाते हैं काफ़े सोर्सई सी यह संसाधर्न भड़तर जा रहे हैं तो दोस्तों हनीर ट्रैपिंग के तरीकों को जाना बहुत जूरूरी है जैसे जैसे एक शोशल प्लेटफॉर्म या डेटिंग साइट्स और वगएरा वगएरा जो हमारे जनरी एप स्टोर से मिलके हम उसका यूस करते हैं जैसे जैसे वो बढ़ रही हैं उसी तरीके से इस तरीके के अपरादों में भी काफी इंक्रीज हो रहा है और नए नए तरीके हमें दिन पर दिन देखने पे मिल रहे हैं और आज के टाइम पे हम भी काफी इस चीज़ से वंचित नहीं हैं हमारे आज पास भी इस चीज़ों को लेके काफी जाग रुकता होना जुरूरी है किसी भी शोशल मीडिया की वेब साइट या डेटिंग एप से या फिर कोई मैटरिमोनियल साइट और स्पेशली एडल्ट वेब साइट इस तरीके के आदी के जरिये आम लोगों से फ्रेंड्शिप बनाकर उनसे बातचीत शुरू करके उन्हें इस चीज़ का शिकार बनाय हुआ है वीडियो कॉल के जरिये आप से कॉंटेक्ट बनाने का प्रचलन चलता है अक्सर आप भी इस बार में जान होंगे लेकिन आपको बता दें यह जो नया तरीका दो शुरू किया है हनी ट्रैपिंग से लेटिड उसमें वीडियो कॉल के जरिये कोई एक कॉंटेक्ट बनाने का प्रचलन है आपको भी हो सकता है कभी इंस्टाग्राम या फेसबुक पर कभी अन्नोन नंबर से स्पैशली किसी महीला या वुमेन की एक फेक आइडिये से आपको एक डारेक्ट वीडियो को लाए कि जिसमें जो एग्रीड होगा जैने कि जिसको शिकार बनाना है उसके पास एक वीडियो को लाती है कुछ देर रोमांस भरी बाते करके जो महीला है वो निर्वस्त हो जाती है यानि कि अपने कपड़े खोल सकती है और अपने शिकार को भी निर्वस्त होने के लिए बोलती है और उसकी रिकॉर्डिंग कर लेती है इसके बाद जो महीला है वुमेन होगी उस recording को social media side पर upload करने की धमकी देकर अपने शिकार से मनचहा काम करवाती है या फिर उससे पैसे की मांग करती है तो एक तरफ दूसरा तरीका ये है कि जिससे कोई भी महिला जो है वो जो शिकारी होगा यानि कि जिसको उन्होंने पार्ट बनाया हुआ है अपने निशाने पर वो उनसे शादी तक कर लेती है और शादी करने के बाद शिकारी जो होगा यानि कि जो भी परसन होगा जिसको सफर किया गया है उसके उपर कई विवाहिक मुगद में मैटरिमोनियल केसे चला देती हैं जैसे कि जिसमें 498 IPC हो सकता है या फिर मेंटरनेंस का केस डाल देंगी इस तरह के केस को डालके भी उसमें उलजा देंगी और फिर समझोता करने के नाब पर एक मोटी रकम उस पर वसूल लेती है और फिर शिकारी जो होगा यानि कि जो है उससे फिर वो तलाक लेंगी तो इसके बाद फिर कोई भी अगला शिकारी देखेंगी यानि कि एक को तो फसा लिया उनसे पैसा लूट लिया समझोता करके अब उसके बाद उनका नंबर है कि दूसरे को फसाना इस जाल में तो यही जो घटनाए है अगले व्यक्ति के सा लाइम पे हनी ट्रैपिंग के जो नए तरीके हैं काफी सामने आ रहे हैं जिसमें बहुत ही आपको केरफुल रहने के जुड़त हैं बहुत स्तर्क रहने की जुड़त है क्योंकि हरे बचने के लिए कुछ आपको उपाए ध्यान में देने होंगे और वो कौन-कौन से हैं ज किसी भी अजनबी से या अंजान व्यक्ति से या कोई भी महिला से कभी भी संपर्क ना करें और ना ही उनकी फ्रेंड्शिप को यानकी मित्रता को सुविकार करें क्योंकि जनरली होता क्या है कि हम फेस्बुक इंस्टेग्राम यूज करते हैं और हमें जब किसी भी अन्नौन अगर गर्ल वोमेन किसी की भी अक्सर मदब स्पेशलिस में मैं के लिए नहीं है इसमें जो महिला और पुर्श दोनों के लिए है कि कोई भी अपोजेट परसन से जो रिक्वेस्ट आती है इसको एकसेट कर लेते हैं और किसी भी अजनबी से अपनी परसनल इंफॉर्मेशन शेर ना करें क्योंकि जनरली होता गया है कि रिक्वेस्ट भेजी सामने बले एकसेट की और अपनी इंफॉर्मेशन शेर करना शुरू कर देते हैं कि भी आप कहां से रहते हैं हम यहां से रहते हैं और अपनी परसनल डीटेल्स भी उनसे शेर करना शुरू कर देते हैं और क किसी भी अगर आपको डाउट फुल नंबर से अगर कोई औडियो या वीडियो कोल का एक रिस्पॉंस ना दें यानि आदरा आपको लगता है कि कोई नंबर ऐसा है कि जो जिसमें जाए डिजिट्स हैं कि अगर आप ऐसी भी किसी भी स्थिती में किसी भी position का अगर सामना कर आपको करना पड़ रहा है तो आप इसमें बिलकुल न डरें और शरम के मारे हिचके चाये नहीं बलकि आप तुरंथ अपने वकील से proper कानूनी सला लें क्योंकि जो होना था वो तो हो चुका है लेकिन आज कर जन्रस टॉपिक जिसके बारें हमने देखा कि हनी ट्रैपिंग कैसे कहते हैं क्या क्या उसमें में पॉइंट होते हैं क्या आप कैसे उस जाल में फसने से भी बच सकते हैं दोस्तों की वीडियो को फुचर में पाने के लिए चलनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आपको फुचर में मिलते रहें थैंक्स व वाचिं दिस वीडियो